बीजेपी शाषित राज्ये हैं, चाहे बिहार हो, गुजरात हो या हर्याना हो, इन तीनों जगा जो है पेपर लीक हुआ है, तो हम लोग ही नहीं, बलकि पूरा इंडिया ऐलाइंस जो है, इस मुद्दे पर एक साथ है, और हम लोग चाहते हैं कि जो नीट का पेपर जो लीक हुआ है, इसको रद किया जाए, और हम लोग दिल्ली के सीम को बेल मिलने वी कैसे देखने हैं, तो कोट का अपना फैसला है, और कोट का अपना निंदा है, तो अपना स्वागत हम लोग करते हैं, आप देखिए, राजिस में सरकार उनकी, केंदर में सरकार उनकी, जाच अपना सरकार उनकी, हम ही कहते हैं, मुखमंत्री जी को बुला ले मेरे साइक को, अरे चाहे पीए हो, पीए सो, कोई हो, बुला करके पूछ ताच कर ले, कोई अगर बात है तो, लेकिन जो अपना मुखमंत्री लोग जो सवाल उठा रहे हैं, यो यो तो आज तक कहा नही है इस बात को ले करके, इनको तो रिपोर्ट करता है नहीं, इस तो बिना ज्यान है इन लोगों को ज्यान नहीं है, जब मही में जब अरेस्टिक वहता है, तप से हम लोग आवाज उठा रहे हैं भई, कि कारवाई करनी चाहिए, जिस इंजीनर की बात कर रहे हैं, यही लोग जलसन सादन से, थोरा ज्यान प्राप्त कर लेना चाहिए इन लोगों को, यह लोग जो किंग पिंग जो है पेपर लिग के, उन लोगों से इशू को डाइवर्ट करना चाहते हैं, जो आमित आनंध है, जो आपका नितीश कुमार है, यह कौन लोग है, इनको क्यों बचाना क्यों लोग जो है डाइवर्ट कर रहें इशू को, तो इशू को जो है डाइवर्ट नहीं करना चाहिए, जो भी किंग पिंग है, कल मनो जहाजी ने पर प्रेस कांफरेंस करके, तस्वीर साजा कर दी है, अगर कोई दोशी हो, उसको बुला के पूछने में क्या दिकत है, ब कोई बात पता चलता नहीं अधर, तो एक बात सपस्ट है, देख लीजे, कि जो भी मामला है, इस चीज को आज नहीं कल तो सब पता चली जाना है, जो लोग मेरा नाम घशीदना चाहते है, मेरे पीए का घशीदना चाहते है, इससे कोई फाइदा होने वाला नहीं है, जिस कि बात करें, वो बेनेफिशरी हो सकता है, बेनेफिशरी हो सकता है, लेकिन पेपर लिग का मास्टर माइंड तो आमेत आनंद है, देटीश कुमार है, उसमें करवाई करनी चाहिए, जब ये सिक्षा विभाग में जब नौकरिया निकली थी, बीपेसी वाली, तीसरी वाल जो रद हुआ, उसके जो अप्राधी लोग जो है, जो पेपर लिग कराये थे, वो तो बाहर बाहर घूम करके बेना जेल गयी बेल करा लिए, तो हम लोगों को सब का जानकारी है, ऐसा नहीं है, कि क्या है नहीं है, ये सबसे कुछ होने वाला नहीं है, देश की जनता जानत जब जब बीजेपी सक्ता में आती है, तरता पेपर लिग होता है, राहूल गांधी जाना चाहता है कि प्रधान मंत्री क्यों खामोस है, क्यों उनको किसी की चिंता है, कि अध्यक्स कोण बनेगा लोग सभागा, अब इस पारे पे तो हम कुछ बोलेंगे नहीं, लेकिन प् पर्धार मंत्री कुछ ना कुछ गड़बर होई रहा है, अब पर्धार मंत्री जी हर्द मामने में चुपी सादेवें